जब से आर्सिपी सिंग केंद्रिय मंत्री बने हैं तब से जेडियू में कुछ भी ठीक नहीं लग रहा है लगतार ऐसे दावे किये जा रहे हैं राजद हो या फिर विपक्ष के अन्य जो दल है उन सब के तरब से ये कहा जाता है कि जेडियू में दो फार हो गया है एक फार जो है उपिंद्र कुष्वाहां का हो गया है और दूश्रा जो है वह आर्सिपी सिंग का हो गया है एक लेकर अब बवाल मच किया गया लेकिन 15 तारीक हाते आते दुबारा पत्र जारी करना पड़ा दूसरे पत्र में राष्ट्रे अध्यवच रसेपी सिंग को आउट कर दिया गया है और अब उपेंद्र कुष्वाहा जेडियू की मीटिंग में शामिल होने वाले हैं 18 जुलाई को जेडियू करम अस्थागित कर दिया और अब उवे जेडियू की मीटिंग में सामिल होंगे इसी बीच परदेश नेत्रित्व ने 15 जुलाई को जारी दूसरे पत्र में रसी पीसी के संबोधन कार्शक्रम को हटा दिया परदेश महासचीव अनिल कुमार के तरफ से पत्र जारी किया ग बैठक में राष्ट्र अध्यक्ष रसीपी सिंग के संबोधन का जिक्र था वहीं दूसरे पत्र में अब आर्सीपी सिंग के संबोधन का कोई शब्द नहीं है बलकि अब इस बैठक में उपेंद्र कुछवाहा जो है उनका संबोधन होगा उन्होंने तमाम जीलों का दौर मस्थागित कर दिया है और जानकारी के नसार अब आठ्थाड़ जुलाई को प्रस्तावित जेडी उपदा दिकार्यों की मीटिंग में शामिल होंगे वैसी अपेंद्र कुछवाह पहली दभाप पार्टे पताकारीयों की मीटिंग में शामिल होने वाले हैं तो इसको लेक जो चर्चाओं का बाजार गर्म हैं इसको लेकर सियासत ही तेज हो गई है कि आखिर आर्सीपी सिंग का इस लेटर से नाम क्यों हटा दिया गया उपेंद्र कुश्वाहा जो अलग दौरे पर जाने वाले थे अलग-अलग जीलों में जाने वाले थे वह अब तमाम दौरों को उन्होंने रद कर दिया और 18 जुलाई को अब पदाधिकारियों की मीटिंग में वह संबोधित करेंगे तो इसको लेकर आप चर्चाओं का बाजार गर्म है कि क्या सच में जेडिव में अब कुछ भी ठीक नहीं है वो पेंद्र कुश्वाहा और आर्सीपी सिंग को लेकर जिस तरीके से चर्चाओं का बाजार गर्म है किया कुछ ने अपडेट्स आते हaliśmy प्लेक्त में तमाम अपडेटेट में वेद्र हीर के साथ AAPKAS